मामला उज्जन का है जहां रहने वाली महिला किरंटांक हुई अपने रिष्टे में मौसी लगने वाली महिला थाना प्रवारी की दबंगे की शिका महिला थाना प्रवारी बारवार दिखा रही महिला किरंटांक और उसके पती नीरव पटिल बद दबंग गई को जुधार दिये गए रुपयों के चक्कर में कर रही परिशान फर्यादी महिला किरंटा के अनुसार जब वे अपने पती के साथ दीपावली के समय अपने घर में ताला लगा कर गुजरात गई तो उसके बाद महिला थाना प्रवारी किरंटा के घर पहुची मैं वर्दी अपनी बेटी और उसकी सहीली के साथ और किरंटा के घर का ताला तोड़ कर 40-15 अगर का सामान लेकर अपने साथ आ गई जिसकी जानकारी किरंट के पड़ोस में रहने वालों ने उसको दी जब इस मामले में किरंट ने थाना प्रवारी को कहा कि आप सामान क्यूं ले आई तो फिर अपनी दवंगई से किरंट को कहा कि मेरे रुपए लेकरा थाने में लेकिन किरंट ने कहा अभी हमारे पास रुपए नहीं है जैसे ही आ जाएंगे मैं आपको दे दूंगी आप मेरा सामान मुझे लोटा दें लेकिन थाना प्रभारी ने दो दिन पूर दोनों पती पत्नी को थाने पर बुलाया और जैसे ही थाने पर किरण अपने पती नीरव पटिल के साथ पहुची तो थाने में स्टाफ के सामने दोनों पती पत्नी को बुला कर खुल कर अवद्र पेसे नहीं है, तो उन्हों मेरा हस्बिन को तिन घंटे पिठाया, उन्हीं कपड़े वगरा उतर हुआ है, वो बोले कि अगर ये पैसे नहीं देगा, तो हम इसको खाने बंग कर रहे हैं, वो इसको छोड़ें ये नहीं है, वो मेरा घर के जाके, वो जो भी समान था मेरा पलं अगरी आपने, उन्हीं का पॉन आया, प्राइस मेरी वाइप के उन्हें बुलाया, चिए आप आजा और बैश के बात करते हैं, तो हम लोग यहां पर आये, तो हमारी आप में फिर उनकी जो भी सिपाही थे, हमको बोलके मेरे साद में गाली कलोष करी, फिर मेरे को मेरे कु मेरे को तीन कंदे तक बिठा रखा उकर खनी चाल वजे से साथ वजे तो उसके बाद में पिर मेरी पत्नी की चिल्ला चोप करी उसमें, तो फिर उन्हें थोड़ा चिल्ला चोप करने के बाद, क्या नामा आपका? नीरो का